प्रसाशनिक अभिकारी और रेस्क्य टीम में उस युवक को निकालने के लिए रेस्क्य शुरू कर दिया करीब बारा घंटे बाद रात करीब साड़े बारा बजे आदम को जिन्दा निकाल लिया गया इसके बाद ड्रिस्ट का होस्पिटल रैफल कर दिया गया जहां उसकी हालत ठीक बताई जा रही है हाथसा जिले के खूमे की बेरी गाउं का है जहां पूर्व उफसर पंच महेशाराम के घर पांच साल से बंद कुए की खुदाई का काम चल रहा था चार दिन से कुए की घहराई बढ़ाने का काम चल रहा था मजदूरों ने तीन फर में बांदे थे लेकिन जब खुदाई शुरू की गई तो तीनों फर में ढ़े गए तभी आदम खाव पुत्र जानु खान इवासी अमीसा की बस्ती कुए में अंदर ही दब गया वरियाम खान पुत्र जानु खावा अली शेख खाव पुत्र इबराम खाव कुए के बाहर होने से बच गये बताया जा रहा है कि यह कुए उन्निस सो चवालिस में खोदा गया था इससे काफी समय तक सिचाई की लेकिन पांस साल से बन रहा था देसी जुगार से रेत को खिसकने से रोका एक सो तीस गहरे खोदे कुए से रेत भी खिसक रही थी इसे रोकने के लिए लोगों ने कुए के चारो तरफ से लोगे का पत्रा लगा दिया था फिर भी तीनों फर्मो का मलवावा उसके आसपास की रेत नीचे गिरने से आदम खान उसी में दब गया उसका एक पैर सीमेंट के मलवे में फस गया था रेस्क्यू अपरेशन में प्रसाशन सेनाब, वी एसेफ, सिविल डिफेंस, जोधपूर, एसडी आरेफ, टीम वाइस खाने लोगों ने देसी जुगाड करके आदम को सुरक्षित बाहर मिकाल दिया ताजा अपडेज्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन धबानन अभूलें